नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का Agri Vikas sir. अगर आप लोग I C A R, J R F, S R F, A R S, NET, I B P S, A F O, double A O, agriculture T A, agriculture supervisor, B S C agriculture, M S C agriculture, other agriculture competitive exam की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा उसका नाम है राइस, यानी कि चावल, जिसको धान कहा जाता है। इस टॉपिक से हर एग्जामों में दो या तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, क्योंकि यह एक हमारी प्रमुख खाद्यान्न वाली क्रॉप मानी गई है। चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए आज का टॉपिक शुरू किया जाए। चलिए फिर आज का टॉपिक शुरू करते हैं, जिसका नाम है राइस, यानी कि धान। इसके वैज्ञानिक नाम की बात करें तो इसका वैज्ञानिक नाम होता है ओराइजा सेटाइवा कहा जाता है इसको। फैमिली की बात करें तो ये ग्रेमिनी, यानी कि इसको पोएसी, कहीं कहीं पर घास कुल दिया जाता है, तीनों नामों से जाना जाता है। इसकी फैमिली कौन सी है? ग्रेमिनी या पोएसी या घास कुल कहा जाता है। बात करें इसकी उत्पत्ति स्थान की, यानी कि इसका उत्पत्ति स्थान इंडो बर्मा, यानी कि इसको कह सकते हैं इसका उत्पत्ति स्थान दक्षिणी पूर्वी एशिया। कहीं कहीं पर इंडो बर्मा ना देकर दक्षिणी पूर्वी एशिया दिया रहता है, तो आप लोग कंफ्यूज एकदम ना होइएगा। बात करें क्रोमोजोम नंबर की, यानी कि गुणसूत्र संख्या की, तो गुणसूत्र संख्या इसका होता है टू एन बराबर चौबीस होता है। एशिया व भारत में सर्वाधिक खाए जाने वाला अनाज कौन सा है? चावल है। पूरे विश्व में नब्बे प्रतिशत चावल का उत्पादन सिर्फ एशिया में ही होता है। बात करें जो राइस का जो पुष्पक्रम होता है उसका प्रकार, यानी कि पुष्पक्रम का प्रकार जो होता है पेनिकल होता है। फल का प्रकार कैरियोप्सिस होता है। बात करें भारत का चावल के क्षेत्रफल की दृष्टि से तो प्रथम स्थान इंडिया का आता है। क्षेत्रफल की बात करेंगे तो प्रथम स्थान आपका इंडिया आता है।
क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का प्रथम स्थान आता है। अगर बात करें उत्पादन की दृष्टि से तो उत्पादन की दृष्टि से चीन के बाद भारत का दूसरा स्थान आता है। भारत में भारत में चावल उत्पादन में जो प्रथम स्थान पर बना हुआ राज्य है उस वह पश्चिम बंगाल है तथा उत्पादकता में प्रथम स्थान पंजाब का है। धान का कटोरा किस राज्य को कहा जाता है? छत्तीसगढ़ को कहा जाता है। राजस्थान की बात करें तो चावल उत्पादन में कौन सा जिला प्रथम स्थान में है? तो हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट जो है वो राजस्थान का प्रथम प्रथम स्थान पर है। बात करें बासमती चावल उत्पादन में तो बासमती चावल उत्पादन में जो राजस्थान का बूंदी जिला है वह प्रथम स्थान पर बना हुआ है। और धान का टेस्ट वेट यानी कि जो एक हज़ार दानों का वेट होता है वह टेस्ट वेट कहलाता है, तो वह 25 ग्राम का धान का टेस्ट वेट होता है। अगर पूछ लेते हैं पूछ लेता है बासमती चावल का टेस्ट वेट कितना होता है तो बासमती चावल का 21 ग्राम टेस्ट वेट होता है। चलिए आगे, छिलके यानी कि एक मिनट, छिलके सहित अनाज को क्या कहा जाता है? ब्राउन राइस कहते हैं। तथा छिलके रहित अनाज को क्या कहते हैं? चावल कहते हैं, यानी कि वाइट राइस कहते हैं। ओराइजा सेटाइवा की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? जंगली जाति ओराइजा फर्तुआ से हुई है। ये ध्यान रखेंगे आप लोग, ओराइजा फर्तुआ से हुई है इसकी उत्पत्ति स्थान। विश्व में ओराइजा की 24 जातियां होती हैं, जिनमें से दो व्यावसायिक स्तर पर उगाई जाती हैं। ओराइजा ग्लेबरीमा यह केवल दक्षिणी अफ्रीका में लगाई जाती है। ओराइजा सेटाइवा इसको तीन, इसकी तीन प्रजातियां होती हैं। यह मुख्यतः कहाँ पे लगाई जाती हैं? एशिया में लगाई जाती हैं। ओराइजा सेटाइवा वैरायटी इंडिका, दूसरी है ओराइजा सेटाइवा वैरायटी जापोनिका, तीसरी है ओराइजा सेटाइवा वैरायटी जवानिका। ये तीन जो प्रजातियां हैं ये मुख्य रूप से एशिया में लगाई जाती हैं। ये जातियां जो होती हैं द्विगुणित होती हैं, यानी कि इनका क्रोमोसोम संख्या की बात करें टू एन बराबर चौबीस होती हैं। बात करते हैं ओराइजा सेटाइवा की। ओराइजा सेटाइवा यह मुख्यतः उष्ण जलवायु वाले क्षेत्रों में उगाई जाती हैं। यह एशिया में सर्वाधिक भारत में उगाई जाती हैं। यह खाद और उर्वरक कम ग्रहण करती हैं, खाद और उर्वरक को कम लेती हैं तथा तना इसका लंबा होता है, गिरने की संभावना अधिक होती है।
बात करें दूसरी जाति जो है ओराइजा सेटाइवा वैरायटी जापोनिका, यह मुख्यतः Japan में लगाई जाती है। यह शीतोष्ण जलवायु की उपयुक्त फसल है। तीसरी आती है वैरायटी हमारी ओराइजा सेटाइवा वैरायटी जवानिका, इसे बालू धान भी कहा जाता है। कौन सा धान? बालू धान भी कहा जाता है। यह मुख्य रूप से इंडोनेशिया के अंदर उगाई जाती है। भारत में पैंसठ प्रतिशत लोगों का भोजन क्या है? चावल है। और चावल एस डी पी यानी कि साठ डे प्लांट है। यह स्वपरागित एक फसल है। धान में पाए जाने वाला प्रोटीन जो है ओरोजोनिन होता है। इसको क्या कहते हैं? ओरोजिनिन कहा जाता है। धान में प्रोटीन की मात्रा जो होती है छः से सात प्रतिशत तक पाई जाती है। बात करें अनाजों में जो सबसे कम प्रोटीन पाई जाती है वो कौन से खाद्यान्न वाली फसल या अनाजों में पाई जाती है? धान के अंदर पाया जाता है। धान के अंतर्गत सबसे कम प्रोटीन पाई जाती है। चावल में वसा की मात्रा 2.2 से लेके 2.5 प्रतिशत तक होती है। बात करें कार्बोहाइड्रेट की, कार्बोहाइड्रेट की मात्रा सतहत्तर से लेके उन्यासी प्रतिशत तक इसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होती है। धान के खेत में मीथेन गैस निकलती है। धान के खेत में कौन सी गैस निकलती है? मीथेन गैस निकलती है। धान के बौनेपन का जीन जो होता है उसको डी जी वो जीन कहा जाता है। कौन सा जीन कहते हैं? डी जी वो जीन कहा जाता है। और धान जो कि अभी अभी बताए हैं साठ डे प्लांट है, इसको C three C three plant भी कहा जाता है। धान के दाने को क्या कहते हैं? कैरियोप्सिस कहते हैं। क्या कहते हैं? कैरियोप्सिस, कैरियोप्सिस कहते हैं। एक किलो धान उत्पादन करने में पाँच हजार लीटर पानी की आवश्यकता होती है, जबकि अन्य फसलों को कितनी आवश्यकता होती है? चार सौ से लेके पाँच सौ लीटर पानी की आवश्यकता होती है। बाकी धान एक ऐसी क्रॉप है जिसको उसको कंप्लीट पूरा जीवन चक्र करने के लिए पाँच हज़ार लीटर पानी की आवश्यकता होती है एक किलो धान उत्पादन करने के लिए। जबकि अन्य फसलों के क्या है, एक किलो अनाज उत्पादन करने के लिए चार सौ से पाँच सौ पानी की आवश्यकता पड़ती है। अब हमारा जो टॉपिक आता है उसका नाम है जलवायु। यानी कि जलवायु की बात करें, धान एक उष्ण उष्ण और नम जलवायु की फसल है और इसके वृद्धि के लिए उपयुक्त जो जलवायु चाहिए 25 से लेके 30 डिग्री सेंटीग्रेड जलवायु की आवश्यकता होती है। यानी कि पौधे की वृद्धि और विकास के लिए जो टेम्परेचर चाहिए 25 से लेकर 30 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है। लेकिन फसल पकते समय तापमान कितना होना चाहिए? फसल पकते समय तापमान जो है 25 से बीस से पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है। बात करें सॉइल की यानी कि मृदा की, मृदा कैसी चाहिए? चिकनी और मटियार दोमट मिट्टी की आवश्यकता पड़ती है। और उस मिट्टी का पीएच मान साढ़े पाँच से लेके साढ़े छः के बीच होना चाहिए। और धान एक ऐसी फसल है जिसको कम पीएच मान पर भी, यानी कि चार चार अगर पीएच मान है मृदा का, उस मृदा में भी इसको आसानी से उगाया जा सकता है, क्योंकि चावल अम्लीय मृदाओं के प्रति क्या है, सहनशील क्रॉप है। बात करें बुआई का समय, बुआई का समय यानी कि पूरे वर्ष में तीन बार इसकी बुआई की जा सकती है। बात करें वर्षा ऋतु की, वर्षा ऋतु में जो फसल को लगाते हैं उसको स्थानीय नाम अस के नाम से जाना जाता है। कौन सा नाम? अस कहा जाता है। यानी कि जो वर्षा ऋतु की क्रॉप है बिहार और पश्चिम बंगाल में इसको उगाई जाती है। इसको वहाँ के लोग अस के नाम से जानते हैं। इसकी बुआई जो है अस की अप्रैल और मई के महीने में की जाती है। बात करें कटाई की, कटाई जो है सितंबर से लेके अक्टूबर के माह में अस की की जाती है। यानी कि अस की बुआई कहाँ पर करते हैं? बिहार और पश्चिम बंगाल में करते हैं और इसको अस के नाम से जाना जाता है, यानी कि यह वर्षा ऋतु की फसल है। बात करें दूसरी शीत ऋतु की फसल, तो इसको यानी कि इस क्रॉप को उड़ीसा में लगाया जाता है। इसको वहाँ के निवासी अमन के नाम से जानते हैं। अमन, इसकी बुआई का समय है जून और जुलाई का महीना और कटाई नवंबर और दिसंबर के महीने में इसको कर लेते हैं। बात करें तीसरी फसल जो आती है हमारी बसंत और ग्रीष्मकालीन, यानी कि इसको बोरो के नाम से भी जाना जाता है। स्थानीय नाम इसको बोरो कहते हैं। यह जो इसकी बुआई नवंबर और दिसंबर के महीने में करते हैं और मार्च और अप्रैल में इसको काट लिया जाता है। एक चीज़ और आपको बता दें, ये जो बोरो की क्रॉप है इसको कहाँ पे लगाते हैं? पश्चिम बंगाल में लगाया जाता है। चलिए आगे बात करें बीज दर की। बीज दर छिड़काव विधि से अगर हम बुआई करेंगे तो उस समय हमारी बीज दर की मात्रा लगेगी 100 किलोग्राम। 100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर, यानी कि छिड़काव विधि से अगर हम बुआई कर रहे हैं तब। सीड ड्रिल से अगर हम धान की बुआई कर रहे हैं तो 60 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से हमारा सीड लगेगा।
बात करें नर्सरी द्वारा, अगर नर्सरी के माध्यम से हम धान का रोपण कर रहे हैं तो इसमें इसमें 30 से लेके 40 किलोग्राम हमारा धान लगेगा, धान का सीड लगेगा। बासमती चावल की बात करें तो बासमती चावल एक हेक्टेयर के लिए 20 किलोग्राम पर्याप्त रहता है। संकर धान की बात करें तो ये भी 20 किलोग्राम एक हेक्टेयर के लिए पर्याप्त रहता है। अब बात आती है नर्सरी तैयार करने की विधि। नर्सरी तैयार करने की विधि में पहली जो विधि आती है हमारी, उसका नाम है गीली विधि। इसको गीली क्यारी विधि भी कहा जाता है। इस विधि में इस विधि में खेत की जुताई करके खेत में आठ इंटू एक पॉइंट टू फाइव मीटर की क्यारी बना ली जाती है तथा क्यारियाँ बनाने से पहले पडलिंग कर ली जाती है। पडलिंग यानी कि लेवा बना लिया, खेत के अंदर पानी भरकर और उसमें जुताई द्वारा लेवा बना लिया जाता है। पडलिंग इसलिए किया जाता है क्योंकि खरपतवार नियंत्रण के लिए यह धान के अंदर पडलिंग की क्रिया की जाती है। अब इसमें एक हेक्टेयर एक हेक्टेयर आकार के, अगर एक हेक्टेयर की नर्सरी हमें तैयार करनी है, एक हेक्टेयर में धान का रोपण करना है तो 50 क्यारियाँ इस आकार की बनाई जाती हैं। यानी कि आठ इंटू एक पॉइंट दो पाँच मीटर की पचास क्यारियाँ अगर हम बनाएंगे तो एक हेक्टेयर पौधरोपण के लिए हमारे पर्याप्त रहेगा। एक हेक्टेयर पौधरोपण हेतु नर्सरी में 500 वर्ग मीटर स्थान की आवश्यकता होती है। क्यारियों में अंकुरित बीजों को लगाया जाता है। 20 से 30 दिन बाद पौध नर्सरी से खेत में स्थानांतरण करने योग्य हो जाता है। इस तरह की नर्सरी में खरपतवार की समस्या नहीं रहती है। अब दूसरी जो विधि हमारी आती है सूखी क्यारी विधि, यानी कि इस विधि में पौध 25 से 30 दिन में स्थानांतरण के योग्य हो जाती है। तीसरी विधि जो हमारी आती है डेपोग विधि। डेपोग विधि, यह यह विधि I R R I International Rice Research Institute Manila Philippines द्वारा विकसित की गई। यह विधि कहाँ से विकसित की गई? I R R I Manila Philippines द्वारा विकसित की गई। इस विधि में मिट्टी की आवश्यकता नहीं पड़ती। इस विधि में मिट्टी की आवश्यकता नहीं पड़ती। फर्श पर ही पौध तैयार की जाती है। फर्श पर बीजों को फैलाकर जूट की बोरियों, फर्श पर बीजों को फैलाकर जूट की बोरियों, केले के पत्तों द्वारा ढक दिया जाता है।
इस विधि द्वारा एक हेक्टेयर के लिए 25 से 30 वर्ग मीटर स्थान अथवा कुल रोपाई का एक अनुपात स्थान की आवश्यकता होती है, जो कि नर्सरी से बहुत कम है। प्रति वर्ग मीटर में तीन किलोग्राम बीजों की आवश्यकता होती है। एक वर्ग मीटर में तीन किलोग्राम बीज की आवश्यकता पड़ती है। इस विधि से अगर पौध लगाएंगे तो हमारे ग्यारह से लेकर तेरह दिन में पौध तैयार हो जाती है ट्रांसप्लांटिंग के लिए। बाकी दूसरे में जो है बीस से बाईस दिन का समय लगता है। चौथी जो विधि है हमारी आती है धान की एस आर आई, इसको सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन कहा जाता है। यह विधि जो है मेडागास्कर देश द्वारा निकाली गई है। एक हेक्टेयर हेतु सौ वर्ग मीटर स्थान की आवश्यकता होती है। प्रति हेक्टेयर हेतु पाँच किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है। अगर एक हेक्टेयर हम धान को लगा रहे हैं तो एस आर आई विधि में पाँच किलोग्राम सीड की ही आवश्यकता पड़ेगी। अगला हमारा पॉइंट है बुआई की विधि, यानी कि बुआई की विधि। बुआई की विधि कई प्रकार से की जाती है, जैसे लेह बनाकर बुआई करना। जहाँ सिंचाई की व्यवस्था अच्छी होती है, जहाँ पर सिंचाई की व्यवस्था अच्छी होती है वहाँ पर इस विधि को अपनाया जाता है। उसको कहते हैं लेह, लेहा बनाकर या लेह बनाकर बुआई करना। जहाँ पर सिंचाई की सुविधा होती है उन्हीं स्थानों पर इस विधि को अपनाया जाता है। पहले पडलिंग करना, पहले इस विधि में क्या करते हैं, पडलिंग करना। पडलिंग करना किसे कहते हैं, चावल के खेत में जुताई करने के बाद, चावल के खेत में जुताई करने के बाद मिट्टी व पानी का मिश्रण अच्छी तरह से कर लिया जाता है, उसको क्या कहते हैं, पडलिंग कहा जाता है। पडलिंग का उद्देश्य क्या है, अभी अभी हम बताएं पडलिंग का उद्देश्य क्या है, जल निक्षालन को रोकना और खरपतवार नियंत्रण करना। इसका दो उद्देश्य होता है पडलिंग का, जल निक्षालन रोकना और खरपतवार नियंत्रण करना। दूसरी जो विधि आती है हमारी बुआई की, जिसको शुष्क और अर्ध शुष्क क्यारी कहते हैं, जो आमतौर पर हर जगह अपनाई जाती है। अब बात करें उर्वरक की, अब बात करें खाद और उर्वरक की। खाद और उर्वरक प्रति हेक्टेयर की दर से जो डालेंगे वो इस प्रकार, जैसे एफ वाई एम अगर डालना है, यानी कि गोबर की खाद डालना है, दस से पैंतालीस टन प्रति हेक्टेयर की दर से हमें एफ वाई एम डाला जाता है। एक हेक्टेयर खेत के लिए एफ वाई एम की मात्रा दस से पैंतालीस टन प्रति हेक्टेयर की दर से खेत के अंतर्गत डाला जाता है। अब बात करें नाइट्रोजन की, नाइट्रोजन की मात्रा सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से नाइट्रोजन दिया जाता है। फास्फोरस साठ किलोग्राम फास्फोरस दे दिया जाता है। और बात करें पोटास की, तो पोटास पचास किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से दे दिया जाता है। धान में नाइट्रोजन अमोनिया अमोनिया के रूप में दिया जाता है। धान के अंदर जो नाइट्रोजन होती है वो अमोनिया के रूप में दी जाती है, इसीलिए इसे अनऑक्सीकृत क्षेत्र में देते हैं। अन्य उर्वरकों को ऑक्सीकृत क्षेत्र में दिया जाता है। ऑक्सीकृत क्षेत्र जो होता है पाँच से दस सेंटीमीटर की गहराई तक होता है। धान के खेत में जैव उर्वरक के रूप में दो से तीन टन एजोला प्रति हेक्टेयर की दर से देते हैं, अथवा इसके स्थान पर नील हरित शैवाल का प्रयोग कर सकते हैं या एनाबीना का प्रयोग कर सकते हैं अथवा एजिस्पो रैला इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। ये एक प्रकार के जीवाणु है जो वायुमंडल से नत्रजन को नत्रजन को इकट्ठा कर कर प्लांट को पहुंचाने का काम करते हैं। अगर खेत के अंदर पानी की मात्रा बहुत अधिक मात्रा में है तो एजोला और नील हरित शैवाल जो आप खेत के अंतर्गत डाले हैं तो वह एक वरदान के रूप में आपके खेत के खेत में सिद्ध हो सकता है। बात करें खेत में रोपाई के एक सप्ताह बाद दो से तीन टन एजोला प्रति हेक्टेयर की दर से खेत में मिला दिया जाता है। नील हरित शैवाल प्रतिवर्ष धान के खेत में 20 से 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर जो है नाइट्रोजन को स्थिरीकरण करने की क्षमता रखती है। बात करें सिंचाई की, सिंचाई की बात करें तो सिंचाई जो है धान की जलमांग जो है 900 से लेके 2500 एम एम धान की जलमांग होती है। यानी कि पीछे हम अभी बताए थे आपको कि धान में कितने लीटर पानी की आवश्यकता होती है एक किलो बीज उत्पादन करने के लिए, यानी कि एक किलो धान उत्पादन करने के लिए पाँच हज़ार लीटर पानी की आवश्यकता होती है। बाकी फसलों में चार सौ से पाँच सौ लीटर पानी की आवश्यकता पड़ती है। अब धान के खेत में पाँच सेंटीमीटर पानी जो है हमेशा खड़ा रहना चाहिए। धान का जो खेत है पाँच सेंटीमीटर तक पानी उसके अंदर हमेशा रहना चाहिए। फसल पकने के दो सप्ताह पहले खेत से पानी को निकाल देना चाहिए। सिंचाई की क्रांतिक अवस्था फूल आने से पूर्व, कल्ले निकलते समय, दाना बनते समय और दूधिया अवस्था में। यानी कि जो है इसकी धान की क्रांतिक अवस्था की बात करें, अगर धान की क्रांतिक अवस्थाओं के बारे में पूछे तो इसमें पांच प्रकार की क्रांतिक अवस्थाएं होती हैं। पहली क्रांतिक अवस्था पूछे यानी कि जो पहला पानी बहुत उपयोगी जो सिद्ध होता है कल्ले निकलते समय, पहला तो ये क्रांतिक अवस्था है। दूसरा फूल आ, आने से पूर्व, तीसरा फूल आते समय, चौथा दाने बनते समय, पांचवा दूधिया अवस्था। ये पांच प्रकार की इसकी क्रांतिक अवस्थाएं होती हैं। अब बात करें खरपतवार की। खरपतवार नियंत्रण के लिए इसमें मुख्य रूप से खरपतवार जो पाई जाती हैं जैसे जंगली धान, जंगली धान। धान के खेत में जो प्रमुख रूप से खरपतवार हैं जैसे मोथा है, मकरा है, दूब घास है, जंगली धान है। जंगली धान का वैज्ञानिक नाम होता है एकाइनोकोमा कोलो कोलोनम, ये इसका वैज्ञानिक नाम होता है। एक होता है सावा घास, ये भी धान का प्रमुख रूप से खरपतवार है। इसको, इसका भी वैज्ञानिक नाम एकाइनोकोला ग्रास गेली इसका वैज्ञानिक नाम होता है। यह दोनों धान की खेत की मुख्य खरपतवार हैं। कौन कौन सी? एक जंगली घास और एक सावा घास। ये दोनों खरपतवार धान की प्रमुख खरपतवार मानी जाती हैं। एक और चीज़ बता दें, धान की जो खड़ी फसल में हल चलाकर खरपतवार या अधिक पानी को निकालने की क्रिया को ब्रूसनिंग कहा जाता है। कभी-कभी पूछ लेता है एग्जामों में कि ब्रूसनिंग किसे कहते हैं। धान की खड़ी फसल में हल चलाकर खरपतवार या अधिक पौधों को निकालने की क्रिया को ब्रूसनिंग कहा जाता है। बात करें खरपतवार नियंत्रण के लिए, खरपतवार नियंत्रण के लिए जैसे हम कुछ दवाइयों का प्रयोग करते हैं, जैसे यहाँ पर दिया गया है जंगली अगर धान है तो उसके लिए नियंत्रण के लिए ब्यूटाक्लोर का प्रयोग किया जाता है। ब्यूटाक्लोर या बेन बेंथियोकार्ब, ये दोनों में से एक दवा को लेकर प्रयोग कर सकते हैं। बात अब आती है बात कि बेंथियोकार्ब की मात्रा कितनी जा, डाली जाती है। तो बेंथियोकार्ब को सेटर्न के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि बेंथियोकार्ब अगर धान के खेत में लगा है तो दो किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से सक्रिय तत्व, यानी कि ये प्री इमरजेंस है, यानी कि अंकुरण से पूर्व हम इसका प्रयोग करते हैं। किसका? बेंथियोकार्ब का अंकुरण से पूर्व प्रयोग किया जाता है और ये प्री इमरजेंस इसको कहा जाता है। जो भी खरपतवार नाशी का प्रयोग करेंगे अंकुरण से पूर्व करेंगे तो उसको प्री इमरजेंस के नाम से जाना जाता है, यानी कि अंकुरण से पूर्व दो किलोग्राम लेना है प्रति हेक्टेयर की दर से इसका छिड़काव कर दिया जाता है। बात आती है ब्यूटाक्लोर की। ब्यूटाक्लोर की ब्यूटाक्लोर की मात्रा, इसको ब्यूटाक्लोर को मेचेटी के नाम से भी जाना जाता है। इसकी भी मात्रा उतनी ही लेना है, दो से तीन किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से अंकुरण से पूर्व। ये भी प्री इमरजेंस के नाम से भी जाना जाता है, इसको प्री इमरजेंस कहा जाता है क्योंकि अंकुरण से पूर्व इसका प्रयोग कर रहे हैं। दो से तीन किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से इसका छिड़काव के रूप में किया जाता है। अब तीसरा जो आता है हमारा प्रोपेनिल, इसको स्टाम्प एफ चौंतीस कहा जाता है। प्रोपेनिल को क्या कहा जाता है? स्टाम्प एफ चौंतीस कहा जाता है। ये धान में प्रोपेनिल एक ऐसा खरपतवार नाशी है जो कि रोपाई के बाद या अंकुरण के बाद पोस्ट इमरजेंस है। वो प्री इमरजेंस था, ये पोस्ट इमरजेंस है, यानी कि यह इसका प्रयोग कब करेंगे? अंकुरण के बाद। जब धान हमारे अंकुरण है, अंकुरण हो जाते हैं या खड़ी फसल है तो उस समय हम इसका प्रोपेनिल का प्रयोग करते हैं। बाकी जितने भी खरपतवार नाशी बताए हैं, बेंथियोकार्ब है, ब्यूटाक्लोर है, ये सब का प्रयोग हम चाहे चाहे एनिल फोस है, इन सब का प्रयोग हम कब करते हैं? अंकुरण से पूर्व किया जाता है। अब बात करें प्रोपेनिल, धान की फसल जो होती है इसमें सबसे ज़्यादा खरपतवारनाशी का प्रयोग किया जाता है। प्रोपेनिल का प्रयोग कब करना है? इसे धान की रोपाई के एक सप्ताह बाद यानी कि अंकुरण के बाद तीन किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से इसमें भूमि में प्रयोग किया जाता है, यानी खड़ी फसल में प्रयोग करते हैं। एक और हमारा आता है जो खरपतवार नाशी एनिल फोस कहा जाता है, इसका भी जो है प्रयोग दो किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से अंकुरण से पूर्व ही प्रयोग किया जाता है। जैसा कि यहाँ लिखा हुआ है, धान के खेत में प्रोपेनिल का उपयोग खरपतवार के रूप, खरपतवारनाशी के रूप में, यानी कि दो से तीन पत्ते जब धान के खेत में आ जाएं, धान की फसल पर आ जाएं, तब इस खरपतवारनाशी का प्रयोग करेंगे। किसका? प्रोपेनिल का प्रयोग करते हैं। कितना प्रयोग करते हैं प्रोपेनिल का? तीन किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से प्रयोग किया जाता है। अब बात करें उपज की। उपज की बात करें तो उपज अगेती अगर किस्में हम उपज ले रहे हैं तो अगेती में पचास, चालीस से पचास टन प्रति हेक्टेयर की दर से उपज मिल जाती है। अगर मध्यम किस्म है तो मध्यम अगर हम किस्म ले रहे हैं मध्यम समय में तो साठ से सत्तर क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से हमें उपज प्राप्त हो जाती है। संकर यानी कि हाइब्रिड में साठ से सत्तर क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से हमें उपज प्राप्त हो जाती है। बात करें सामान्य बाली निकलने के एक माह बाद धान पककर तैयार हो जाता है। जैसे ही बाली निकलना स्टार्ट हो जाती है हमारी फसल में, क्रॉप के अंदर एक महीना का समय लगता है हमारी धान की क्रॉप को पकने में। बात करें भंडारण, भंडारण कितनी नमी पर हमें करना चाहिए जिससे हमारा अनाज जो है सुरक्षित रखा जा सकते हैं, तो दस प्रतिशत नमी अगर रहेगी उस धान के अंदर, चावल के अंदर, तो हम उसको काफ़ी लंबे समय तक भंडारित करके रख सकते हैं, यानी कि उसके अंदर फंगस वगैरह हमारे जो अनाज है ख़राब नहीं होंगे। बात करें जो धान दाना और छिलका, जो धान होता है और उसके ऊपर जो छिलका होता है, इनका अनुपात कितना होता है? दो अनुपात एक होता है, यानी कि दो, दो अनुपात में दाना निकलता है, एक अनुपात में आपका छिलका निकलेगा। यानी दो किलो अगर राइस निकल रहा है तो एक किलो आपका, आपका छिलका निकलेगा धान का। बात करें कुछ धान की फेमस किस्में, जैसे, जैसे कि ये जो T N one, T N one जो किस्म है विश्व की प्रथम बौनी किस्म है। टी एन वन जो किस्म है ये विश्व की प्रथम बोनी किस्म कहा जाता है इसको, टी एन वन को। भारत में सर्वप्रथम ताइवान से लाई गई। ये जो किस्म है भारत में सबसे पहले कहाँ से लाई गई, किस देश से लाई गई? ताइवान से लाई गई। दूसरी जो किस्म आती है I R आठ, इसको I R R I द्वारा विकसित की गई किस्म है। इसमें इसके अंदर I R आठ में क्या होता है? जीवाणु पत्ती झुलसा रोग के प्रति क्या है? प्रतिरोधी किस्म है। इसे चमत्कारी यानी कि जादुई धान के नाम से भी जाना जाता है। I R आठ को जादुई धान के नाम से जाना जाता है, यानी कि चमत्कारी धान के नाम से जाना जाता है। और ये जीवाणु पत्ती झुलसा जो रोग लगता है उसके प्रति क्या है? प्रतिरोधी किस्म है। ये I R R I द्वारा निकाली गई किस्म है, I R आठ। तीसरी जो किस्म आती है जया, यानी कि भारत की प्रथम बोनी किस्म है। भारत की प्रथम बोनी किस्म कौन सी है? जया। इसको जया के नाम से जाना जाता है। यह टी एन वन और I R आठ दोनों से अधिक उपज देती है। टी एन वन और I R आठ दोनों से क्या होता है? ये अधिक उपज देती है। भारत में इस किस्म को यानी कि जया को चमत्कारी और जादुई धान के नाम से जाना जाता है। भारत में अगर पूछ लेता किस किस्म को चमत्कारी यानी कि जादुई धान के नाम से जाना जाता है तो जया को जाना जाता है। तीसरी जो किस्म है जगन्नाथ व संतारी, कहीं कहीं पे जगन्नाथ कहा जाता है, कहीं कहीं पे इसको संतारी कहा जाता है। तो ये किस प्रकार की किस्म है जगन्नाथ और संतारी? ये उत्परिवर्तन द्वारा तैयार की गई किस्म है। और एक आती है लूनीश्री। लूनीश्री ये भी काफ़ी फेमस वैरायटी है। इसके बाद I R आठ तथा सी एस आर टेन ये लवण लवणीय रोधी किस्म है, यानी कि खारापन जो भूमि होती है जिसमें लवण की मात्रा अधिक होती है जिस मृदा में, उस मृदा के अंदर भी I R आठ और सी एस आर टेन इन दोनों किस्मों को आसानी से लगा सकते हैं। बात करें साबरमती, साबरमती ब्लास्ट रोग के प्रति प्रतिरोधी किस्म है। बाला यानी कि किस्म का नाम है बाला। बाला व बुआली के नाम से भी जाना जाता है। सूक्ष्म क्षेत्रों के हेतु उपयुक्त है। जो छोटे क्षेत्र हैं या सूक्ष्म क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों पर बाला और बुआली को आसानी से लगाया जा सकता है। उथले जलमांग वाली हेतु, उथले जो जलमांग वाली जो भूमियां हैं उस भूमि में पंकज, जगन्नाथ और पद्मा इन सब किस्मों को आसानी से लगा सकते हैं। पूसा बासमती वन, यह बासमती चावल विश्व में प्रथम उच्च गुणवत्ता वाली किस्म है। पूसा बासमती वन यह बासमती चावल कैसा है? विश्व की प्रथम उच्च गुणवत्ता वाली किस्म है। पी आर एच टेन विश्व की प्रथम बासमती संकर किस्म है।
पी आर एच टेन विश्व की प्रथम संकर बासमती किस्म है। आई आर चौबीस क्षारीय भूमि हेतु उपयुक्त किस्म है। गहरे जल, जहाँ पर गहरे जल वाली भूमियाँ होती हैं, उन भूमियों में किस प्रकार की किस्में लगा सकते हैं? मधुकर, जलमग्न और चकैया। ये तीन किस्में ऐसी हैं, मधुकर, जलमग्न और चकैया। ये इन किस्मों को हम गहरे जलमग्न यानी कि जहाँ पर पूर्ण रूप से भूमि में जल भरा रहता है, हमेशा भरा रहता है, तो उन क्षेत्रों के लिए मधुकर और जलमग्न और चकैया उनसठ इन किस्मों को आसानी से आप लगा सकते हैं। बात करें राजेश्वरी और हेमा, ये दो किस्में किस प्रकार की हैं, यानी कि खरीफ और रबी दोनों ऋतुओं में इसको आसानी से लगा सकते हैं, राजेश्वरी और हेमा किस्म को। अब बात करें गोल्डन राइस, इसमें कैरोटीन की मात्रा सैंतीस प्रतिशत तक पाई जाती है। कैरोटीन की मात्रा गोल्डन राइस के अंदर कितनी पाई जाती है? सैंतीस प्रतिशत तक पाई जाती है। दाने का रंग कैसा होता है? सुनहरा होता है और पीला होता है, इसलिए इसको गोल्डन राइस कहा जाता है। तारावती बासमती, दाना उबलने के बाद दोगुना हो जाता है। मान यानी कि चावल की ऐसी कौन सी किस्म है जो चावल या दाना उबलने के बाद दोगुना हो जाता है? वो तारावती बासमती। ये धान ऐसा है जो उबलने के बाद क्या होता है, दाने का दोगुना बढ़ जाता है उसकी लंबाई। विशिष्टता, तने भेदक गाल माइट्स के प्रतिरोधी किस्म कौन सी है? विशिष्टता, ये किस्म का नाम है। ये तना भेदक और गाल माइट्स दोनों के प्रति क्या प्रतिरोधी है। बात करें अगेती किस्म, अगेती किस्म कौन सी है? बाला है, पूसा दो और पूसा इक्कीस, ये दो किस्में हैं। कावेरी है, गोविंद है, नागीना बाईस है। ये अगेती किस्में हैं धान की। अगेती किस्में जो कि हमारी एक सौ सौ से लेके एक सौ तीन दिन में कटाई के लिए तैयार हो जाती हैं। अगेती किस्में कितने दिन में तैयार हो जाती हैं? सौ से लेके एक सौ तीन दिन में कटाई के लिए तैयार हो जाती हैं। अब बात करें मध्यम जातियाँ, मध्यम जातियाँ कितने दिन में कटाई के लिए तैयार हो जाती हैं? एक सौ बीस दिन में कटाई के लिए तैयार हो जाती हैं। इसमें कौन सी होती है मध्यम में? साकेत चार, रत्ना, आई आर आठ चौबीस, आई आर आठ और आई आर चौबीस, ये ऐसी प्रजातियाँ मध्यम जातियाँ होती हैं जो कि एक सौ बीस से लेकर एक सौ पच्चीस दिन का समय लगाती हैं। अब बात करें रोग का, मुख्य रोग कौन कौन से धान के अंतर्गत लगते हैं? जैसे सबसे प्रमुख रोग है ब्राउन स्पॉट, यानी कि भूरी पत्ती धब्बा रोग इसको कहा जाता है।
मुख्य रोग, पहला रोग है ब्राउन स्पॉट यानी कि भूरी पत्ती धब्बा रोग। यह जो रोग है धान में प्रमुख रूप से फैलने वाला रोग है। यह एक फंगस यानी फफूंद के द्वारा होता है। उस फंगस का नाम है हेलमिंथोस्पोरियम। उस फंगस का क्या नाम है? हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी नामक कवक के कारण होता है, फंगस के कारण होता है। इस रोग को उन्नीस सौ तिरालीस, इस रोग के कारण क्या हुआ था? उन्नीस सौ तिरालीस में पश्चिम बंगाल में अकाल पड़ा था, भयंकर अकाल पड़ा था उन्नीस सौ तिरालीस के अंतर्गत पश्चिम बंगाल में। इस रोग की अधिकता के कारण पूरी पूरी फसल जो होती है बर्बाद हो गई थी इस रोग के कारण। इसकी प्रतिरोधी कुछ वैरायटियां हैं जिसके अंतर्गत ये ब्राउन स्पॉट या भूरी पत्ती धब्बा रोग या ब्राउन लीफ स्पॉट यह नहीं लगता है। जैसे कौन कौन से प्रतिरोधी किस्में हैं? बाला है, कृष्णा है, I R चौबीस है, सीता है। ये चार प्रकार की जो किस्में हैं इसमें ब्राउन स्पॉट यानी कि भूरी पत्ती धब्बा रोग इसमें नहीं लगता है। उसके बाद अगला जो रोग है उसका नाम है धान का ब्लास्ट रोग यानी कि सहसा मारी रोग भी कहा जाता है, ब्लास्ट डिजीज के नाम से भी जाना जाता है। यह रोग पायरिकुलेरिया ओराइजी नामक कवक के कारण होता है। किसके कारण होता है? पायरिकुलेरिया ओराइजी नामक कवक के कारण होता है। यह जो रोग है यह रोग हवा द्वारा फैलता है। इस रोग से प्रभावित धान के पौधों में पौधों में कॉलर रोट यानी कि रोटन नेक लक्षण दिखाई देते हैं। तीसरा जो रोग है हमारा जीवाणु पत्ती झुलसा रोग, इसको बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट भी कहा जाता है, यानी कि जीवाणु पत्ती झुलसा रोग, इसको धारी रोग के नाम से भी जाना जाता है। यह जो रोग है जीवाणु द्वारा होता है। उस जीवाणु का नाम है जेंथोमोनास ओराइजी नामक जीवाणु के कारण यह रोग होता है। इसे धान की नर्सरी का कैंसर रोग भी कहा जाता है। इसे धान की नर्सरी का कैंसर, कैंसर रोग भी कहा जाता है। धान की नर्सरी का कैंसर रोग किस रोग को कहा जाता है? धान की पत्ती झुलसा रोग को कहा जाता है, यानी कि बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट को कहा जाता है।
जीवाणु पत्ती झुलसा रोग के नियंत्रण के लिए हम क्या करेंगे, जीरो पॉइंट जीरो एक प्रतिशत स्ट्रेप्टोमाइसिन या स्ट्रेप्टोसाइक्लिन और जीरो पॉइंट तीन प्रतिशत कॉपर ऑक्सीक्लोराइड दोनों को मिलाकर हम एक या दो स्प्रे करेंगे। स्प्रे का अंतराल पंद्रह पंद्रह दिन का अंतराल पर दो से तीन स्प्रे करने पर यह रोग पूर्ण रूप से नष्ट हो जाता है, यानी कि ख़त्म हो जाता है। इसमें एक प्रमुख रोग है अकोची रोग। यह जो रोग है एच टू एस की अधिकता के कारण होता है। किसकी अधिकता के कारण होता है? एच टू एस की अधिकता के कारण यह रोग होता है। एक और आता है उफरा रोग। यह सूत्रकृमि द्वारा होता है। उफरा रोग किससे होता है? सूत्रकृमि द्वारा होता है। अब बात करें मुख्य कीट की। धान के अंतर्गत कौन से मुख्य कीट लगते हैं? एक तो तना बेधक लगता है, दूसरा है भूरा तना फुदका लगता है। यानी कि धान का गंदी बग भी एक प्रमुख प्रकार का इसमें कीट है जो कि धान को सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है। धान का गंदी बग जो है इस कीट से अत्यधिक धान प्रभावित होता ही है। इसमें क्या था, एक प्रकार की दुर्गंध आती है, इसलिए इस कीट का नाम क्या रख दिया गया, गंदी बग के नाम से जाना जाता है। इस कीट के निम्फ और प्रौढ़ जो होते हैं दोनों ही हानि पहुंचाते हैं। जैसे ही दानों के अंदर दूध बनना स्टार्ट होता है तो उसके दानों से, दानों और पत्तियों से रस चूसने का काम करते हैं और बालियों पर पूर्ण रूप से क्षति पहुंचाते हैं। इस कीट को नियंत्रण करने के लिए हम मैलाथियान, मैलाथियान पचास ई सी यानी कि छः सौ पच्चीस एम एल प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव करते हैं तो गंदी बग जो है ये पूर्ण रूप से नष्ट हो जाता है। अब बात करें ये भू, भूरा भूरा फुदका कीट। भूरा फुदका कीट, यह कीट धान को काफ़ी ज़्यादा हानि पहुंचाता है। इसके लक्षण जो होते हैं शुरू से ही दिखाई देने लगते हैं। अब जो रोग है तना बेधक, यानी कि जो तना बेधक ये धान का ये भी प्रमुख कीट ही माना जाता है, क्योंकि ये धान का एकल भक्षी यानी कि प्रमुख कीट के रूप में जाना जाता है। इसकी जो लटें जो होती हैं ये पौधे पर मृत धब्बे पैदा करती हैं। जिन पौधों पर इस कीट का प्रकोप जल्दी होता है उसमें बालियाँ, उसके बालियों में दाना नहीं बनता है, यानी कि दाना विहीन वो बालियाँ रह जाती हैं, जिसे सफ़ेद बाली भी कहा जाता है। इसको क्या कहते हैं, वाइट बाली के नाम से भी जाना जाता है। इस कीट से धान की जो सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाली किस्म है उसका नाम होता है बासमती। बासमती धान सबसे ज़्यादा जो धान का पीला तना छेदक या कह सकते हैं तना बेधक, इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित होती हैं। अब बात करें कुछ कायिकीय विकार यानी कि जिसको फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर कहा जाता है। पहला डिसऑर्डर है कायिकीय विकार है जिसको पेन रोग कहा जाता है। यह शुष्क जलवायु के कारण हो जाता है। अगर जलवायु शुष्क है यानी कि एकदम एकदम ही शुष्क हो गई है तो, तो उस जलवायु के कारण कौन सा जो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर उत्पन्न होता है, पेन रोग कहा जाता है। ब्राउनिंग, ब्राउनिंग किसके कारण होता है धान में? एफ ई की अधिकता के कारण होता है, यानी कि आयरन या लोह तत्व की अगर अधिकता हो गई है तब कौन सा फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर हो जाएगा राइस के अंदर? ब्राउनिंग हो जाएगा। एक होता है ब्रॉन्जिंग। ब्रॉन्जिंग धान के अंदर किसकी किसकी कमी के कारण होता है? जेड एन, यानी कि जेड एन की अगर कमी हो रही है तो ब्रॉन्जिंग नामक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर उत्पन्न हो जाएगा राइस के अंदर। लास्ट में हम आपको जो बता रहे हैं धान के अंदर सबसे इम्पोर्टेंट कुछ पॉइंट है, उनको नोट कर लीजिएगा। सुपर राइस, सुपर राइस जो कि धान का प्रमुख इम्पोर्टेंट है। ऐसी किस्में जो सामान्य किस्मों की तुलना में डेढ़ गुना अधिक उत्पादन देती हैं, कितनी? डेढ़ गुना अधिक उत्पादन देती हैं, उसको क्या जा-, कहा जाता है? सुपर राइस कहा जाता है। यानी कि ऐसी किस्में जो सामान्य किस्मों की तुलना में डेढ़ गुना अधिक उत्पादन देती हैं उसे सुपर राइस कहा जाता है। ये कौन सी किस्म है? लूनीश्री इसके अंतर्गत आती है। कौन सी किस्म आएगी? लूनीश्री। लूनीश्री कैसी किस्म है? सुपर राइस किस्म है, जो कि सामान्य किस्मों की तुलना में डेढ़ गुना उत्पादन अधिक दे रही है। दूसरा पॉइंट, धान की सर्वाधिक प्रोटीन वाली किस्म। अगर धान की सर्वाधिक प्रोटीन वाली किस्म पूछे तो बासमती कैसी किस्म है? सर्वाधिक प्रोटीन वाली किस्म है। अन्य किस्मों की बात करें, कस्तूरी, खुशबू, चंबल, कावेरी, आकांक्षी, ये काफ़ी फेमस वैरायटी हैं। जो पूछा जाता है कि कस्तूरी, खुशबू, चंबल, कावेरी, आकांक्षी ये कि, किस किस क्रॉप की मतलब फसल है, तो ये धान की ही क्रॉप है। बात करें बासमती धान में सबसे ज़्यादा सुगंध जो होते हैं पेडा पेडामा रीला कीटोन के कारण आती है। जो पूछा पूछा जाता है बासमती धान में जो सुगंध आती है किसके कारण आती है, पेडाम रीला कीटोन के कारण यह सबसे ज़्यादा सुगंध आती है, जो कि कटाई 18 से 20 प्रतिशत नमी रहने पर की जाती है। विश्व का जादुई धान किसे कहा जाता है? विश्व का जादुई धान एक बार पीछे हम बता चुके हैं, विश्व का जादुई धान I R आठ को कहा जाता है।
आज का लेसन हमारा जो राइस के ऊपर था, आज का लेसन यही हमारा समाप्त होता है। और अगर आप लोगों का आज का जो चैप्टर अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर भी करिए, ताकि सभी लोग इसको सब्सक्राइब करें और हम नए इसी प्रकार नए नए वीडियो प्रत्येक क्रॉप के ऊपर Agronomy में लाते रहेंगे, ताकि आप लोगों को हर एग्जामों में अच्छे से काम करें। जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोगों को धन्यवाद और हम सबको धन्यवाद देना चाहते हैं। Thank you.